कि दुर्गा बन जाओ, काली बन जाओ, पर बुरके वाली मत बनो। हिंदू की बच्चियों, सनातन की बच्चियों, समझ जाओ, एक बुरके वाली ने तुम्हारा ब्रेन वॉश कर दिया। अभी तो पांच परसेंट दिखाया था भैया, तो तुम बिल बिल आ गए, चिल्ला रहे हैं। बत्तीस हजार तक के साथ नहीं हुआ, मैं कहती हूँ एक के साथ भी क्यों हुआ? शाहरुख खान भाईजान को हाईलाइट करना था तो छोटे से छोटा पंचर छाप ने भी चार टिकटें फ्री कर दी थी कि मैं दिखाऊंगा। तो भैया हमने भी, सभी संगठन वालों ने, सभी लोगों ने बोल दिया कि जो बहन बेटी गरीब घर से है वो फिल्म देखना चाहती, उसके पास पैसे नहीं है, तो बिल्कुल संपर्क करेगी, उसको दिखाई जाएगी। ये मूवी रुकनी नहीं चाहिए। अगर चाहते हो कि बच्चियां ब्रीफ केस में ना पैक हो, अगर चाहते हो कि रेलवे ट्रैक पर ना मिले, अगर चाहते हो कि पैंतीस टुकड़े ना हो, तो ये मूवी बैन नहीं होनी चाहिए। मैं तो कहती हूँ हर जगह पर टैक्स फ्री होनी चाहिए और सभी सनातन की बच्चियों को देखनी चाहिए।
The Kerala Story, जहां एक पक्ष इस फिल्म को सेलिब्रेट कर रहा है और ये कह रहा है कि बॉलीवुड के इतिहास में इस तरीके की पिक्चरें, इस तरीके की फिल्म्स नए बॉलीवुड को लिखना शुरू करेगी, तो वहीं दूसरी ओर एक पक्ष ये कह रहा है कि इस तरीके की फिल्म बनाकर कहीं ना कहीं एक कम्युनिटी को टारगेट किया जा रहा है। दूसरा पक्ष ज़्यादा मजबूत इसलिए हो गया क्योंकि दो राज्यों ने, तमिलनाडु और बंगाल ने, इस फिल्म को बैन कर दिया। वहीं एक पक्ष के लिए खुशी की खबर यह है कि उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा जैसे राज्यों ने इस फिल्म को टैक्स फ्री किया। एक फिल्म समाज का आईना होती है, लगातार वो समाज में जो गतिविधियां चल रही होती है उससे लोगों को अवगत कराती है। तो Kerala Story जैसी फिल्म को बैन करने का क्या मतलब है, ये जानने के लिए हम पहुंचे हैं इस वक्त आस्था मां के पास। आस्था मां, आपको क्या लगता है कि इस तरीके की फिल्म्स को क्यों बैन किया जा रहा है?
सभी दर्शकों को मेरा हर हर महादेव, जय जय श्री राम। देखिए भैया, मैं, मैं भी देखकर आई हूँ और बहुत ज़्यादा मन ख़राब हुआ वो देखकर कि आखिर उन बच्चियों का क्या कसूर था जिनके साथ ये हुआ। मैं ये बैन करने की बात बैन इसलिए करी जा रही, मेरे को ये समझ नहीं आई कि हमने कब मुसलमानों का नाम लिया, हमने कब विशेष समुदाय वालों का नाम लिया, हमने तो उग्रवादियों का नाम लिया जो ये गैंग था। अब अपने आप को कोई चोर समझे तो समझे, उसमें हमारी कोई गलती नहीं है। हमने तो गलत लोगों के विरोध किया कि गलत लोगों को ये वीडियो बिल्कुल सत्य पर आधारित है। ये कोई आप कोई कहे ना कि ये एक स्टोरी बनाकर, स्टोरी नहीं हुआ है और सत्य हुआ है, और जिनके साथ हुआ है वो बच्चियों ने भी बोला, ठीक। और ये बिल्कुल बैन नहीं होनी चाहिए। मैं तो कहती हूँ हर जगह पर टैक्स फ्री होनी चाहिए और सभी सनातन की बच्चियों को देखनी चाहिए ये।
ममता बनर्जी कह रही है कि भाजपा वाले जो हैं मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं, इसलिए इस तरीके की फ़िल्में बनवा रहे हैं।
ममता बानो खुद बानो है ना, ममता खुद बानो है तो वो यही बात बोलेगी। अब वो ममता को चाहिए मुसलमानों की वोटें, ममता को चाहिए हर चीज़ उनसे, वो हिंदू है ही नहीं, तो जो जिसका होगा वो उसी की बात करेगा। इसलिए ममता इस इसके विरोध में है, क्योंकि ये फिल्म जो है ये सत्य पर आधारित है, बिल्कुल एकदम सत्य दिखा रही है।
अच्छा, तमिलनाडु सरकार कह रही है लॉ एंड ऑर्डर के लिए ये फिल्म खतरा थी, इस वजह से इस फिल्म को बैन कर दिया गया। इनफैक्ट ये भी देखा गया है कि जो स्क्रीनिंग्स हैं उससे पुलिस वाले जो है लोगों को बाहर निकाल रहे हैं।
कोई बाहर नहीं निकाल रहा, किसने बोला बाहर निकाल?
बंगाल की ऐसी तस्वीरें आई हैं।
हाँ, बंगाल, बंगाल में हो सकता है, अरे बंगाल में उनका राज है, कुछ भी हो सकता है। आप यहाँ दिल्ली में, उत्तर प्रदेश में, पंजाब में कहीं भी मुझे दिखा दो, ऐसा कुछ भी नहीं है। अरे वहाँ पर तो हमारे बच्चे बिन बात पे पिटते हैं, जिनका कोई कसूर नहीं होता वहाँ वो भी पिटते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है भैया, ये मूवी कुछ भी कोई तमिलनाडु कहे, बांग्लादेश कहे, बस मैं सरकार से यही अपील करना चाहूँगी कि ये मूवी रुकनी नहीं चाहिए। अगर चाहते हो कि बच्चियां ब्रीफ केस में ना पैक हो, अगर चाहते हो कि रेलवे ट्रैक पर ना मिले, अगर चाहते हो कि पैंतीस टुकड़े ना हो, तो ये मूवी बैन नहीं होनी चाहिए। सब बच्चियों को ज़बरदस्ती चाहे कैसे भी घर से निकाल कर एक बार दिखाना चाहिए कि बेटियों तुम्हारी बहनों के साथ ये हुआ है।
बड़े बड़े लेफ्ट के पत्रकार हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं, वो तो इसकी कहानी को ही झूठा बता रहे हैं, फर्जी साबित कर रहे हैं, कह रहे हैं नफरत फैलाने के लिए इस तरीके की फिल्मों का निर्माण करवाया गया।
हाँ, फर्जी तो उन्होंने द कश्मीर फाइल्स को भी बताया था कि ये भी फर्जी है जी। तो अंधों को मैं बोलना चाहती हूँ, द कश्मीर फाइल में जो अभी तो पाँच परसेंट दिखाया था भैया तो तुम बिल बिल आ गए, अभी इसमें भी पाँच परसेंट दिखाया तो तुम बिल बिल आ गए। तुम लोगों के, तुम लोग तो चलो नहीं होगे उस टाइम पे, तुम्हारे दादा तुम्हारे परदादा बताते होंगे कि कश्मीर में क्या हालत की गई थी, कैसे घरों से निकाल निकाल के मारा गया था, कैसे तुम्हारी गश्त उग्रवादियों की गलियों में घूम घूम कर हिंदू लड़-, बच्चों को, हिंदू बेटियों बहनों को ढूंढ ढूंढ कर लेकर जा, नहीं देखी इन्होंने, इनको नहीं पता। सब कुछ पता होते हुए ये ऐसी फिल्म का विरोध करेंगे जहां पर सत्य पे आधारित हो। ये पठान मूवी का विरोध नहीं करेंगे, ये सब वहां पर बिकनी और चड्डी देखने जाएंगे। खुद की बुरके वाली चाहिए पर देखने वो चड्डी और बरा, बरा वाली जाएंगे वहां पर। तो मेरा कहने का मतलब है कोई कुछ भी कहे, ये बैन नहीं होगी, ये चलेगी और सरकार इसको खूब अच्छे से, हमारा समर्थन हो रहा है। और मैं कहती हूँ कोई भी ऐसा सिनेमा घर नहीं है जो आपको भरा ना मिले। लोग इसको मतलब लोग, लोगों ने जैसे इन लोगों ने देखो सिर्फ एक अपने एक मुसलमान भाई को ये जो बोलते हैं मतलब शाहरुख खान भाईजान को हाईलाइट करना था, तो छोटे से छोटा पंचर छाप ने भी चार टिकटें फ्री कर दी थी कि मैं दिखाऊंगा, ठीक है। अब इनके गुड़गुड़ू हो रही है पेट में, इनके दर्द हो रहा है, तो भैया हमने भी सभी संगठन वालों ने, सभी लोगों ने बोल दिया कि जो बहन बेटी गरीब घर से है वो फिल्म देखना चाहती, उसके पास पैसे नहीं है, तो बिल्कुल संपर्क करेगी, उसको दिखाई जाएगी, बिल्कुल दिखाई जाएगी।
उसको दिखाई गई। मतलब आप लोग ज़बरदस्ती फिल्म को हिट करवाने में लगे हुए हैं।
जबरदस्ती नहीं, जबरदस्ती नहीं। ये आज आप जाकर देखो, बच्चों के अंदर एक उत्तेजना है कि आखिर हुआ क्या था। मैं कहती हूँ कि मैं धन्यवाद बोलती हूँ जिसने ये फिल्म बनाई। कम से कम सनातन की बच्चियों को आज वो खुद बाहर निकल के बोल, जहाँ हमें बोलना पड़ता था ना कि बेटियों ये देखो हाथ जुड़े ना करो, ऐसा कुछ ना हो, आज वो खुद बाहर निकल के कह रही हैं कि अपना कोई ऐसा दोस्त नहीं होना चाहिए, अपनी कोई ऐसी सहेली नहीं होनी चाहिए। तो मुझे यही अच्छा लग रहा है कि आज सनातन की बेटियों को पता लग गया ये बाबू सोना ये क्या होता है, है ना। तो वो खुद ही पीछे हट रही, हमें कहने का मतलब ही नहीं बनता।
अच्छा, एक और चीज़ देखने को मिल रही है कि काफ़ी कानूनी पचड़ों में भी जो है इस फिल्म को फंसाने की कोशिश की गई। एक फिल्म को रुकवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट तक चले गए, हाई कोर्ट में जा रहे हैं।
<laughs> अरे वाह भैया, ये तो द कश्मीर फाइल्स में भी ऐसा हुआ था, ठीक। ये जोर लगाते रहे अपना, ये जोर लगाते रहे। द कश्मीर जितने लोगों ने देखी, जितने लोग देखना चाहते थे सब ने देखी। The Kerala Story जितने लोग देखना चाहते हैं, जितने लोग देखेंगे इसको देखेंगे। ये कहीं भी भाग लें, ये पिक्चर बैन नहीं होगी तो नहीं होगी। तो मैं तो यही चाहती हूँ कि भैया, जैसे कि वो मैंने सुना था, वो कहते हैं ना कि दुर्गा बनो,काली बनो, पर बुरके वाली ना बनो, ठीक। क्योंकि एक ही बुरके वाली ने कितनी लड़कियों का ब्रेन वॉश कर दिया था। तो मेन बात यही है कि इनको अपना बच्चियों को ध्यान रखना चाहिए, ये काली दुर्गा बन जाए पर बुरके वाली ना बने।
अच्छा, एक और चीज़ हो जाती है ऐसी फिल्म्स के साथ, वो बार-बार कहते हैं कि इस तरीके की फिल्म में कोई तथ्य नहीं है, सिर्फ झूठ प्रसारित की गई है। आपने ये फिल्म देखी और आप सामाजिक जीवन में भी रहती हैं, आपका क्या ऐसे कुछ बच्चों से आमना सामना होता है जो इस तरीके की समस्या से जूझ रहे हो?
बिल्कुल बिल्कुल, मेरे पास बेटियां आती हैं, मेरे पास बेटियां आती हैं। जब सोशल मीडिया पे ये वीडियो डलती, यूट्यूब पे वीडियो डलती है, तो ये लोग तब भी चिल्लाते हैं कि कोई आस्था मां जज है, आस्था मां के पास क्यों आए, कोर्ट में जाए। अरे भैया, जो पीड़ित है, जिसको लगता है कि मैं यहाँ जाऊंगा तो ये मेरे साथ कोर्ट जाएगी या मेरे ऊपर, अ, उसके ऊपर एफ आई आर करेगी, तो बच्चे आते हैं ना, तो बहुत बहुत सी पीड़ित है। बाकी ये कह रहे हैं झूठ, अब इनके सच बाहर आ रहे हैं ना, तो इसलिए मूवी झूठ लग रही है। तो इस वजह से इनसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा कि हमारी पोल खुल गई, हमारा काला चिट्ठा खुल गया, हमारे गंदगी के पन्ने फरोल दिए गए, तो इसलिए ये बिल बिला रहे हैं। मैं तो चह-, कहती हूँ कि हर नागरिक को, लड़के को, लड़की को, कम से कम जो लड़के देखने जाते हैं ना पिक्चर, परसों भरा हुआ था थिएटर, बहुत लड़के आए हुए थे। तो मैंने उनसे यही कहा कि बेटा अपनी बहनों को भी दिखाओ, अपनी माता को भी लेकर आओ। तो मैं यही चाहती हूँ कि पूरा भारत की बच्चियाँ इस मूवी को जरूर देखें। समझदार बच्ची कभी गलत रास्ते पे नहीं जाएगी, ये याद रखना।
अच्छा, एक चीज़ देखी हमने कि पहले जिस तरीके से फिल्मों में एक्सेप्टेबल कल्चर को प्रमोट करने की कोशिश की गई, आप पुराने फिल्मों को देखिए, आ, आ, जो हीरो है वो एक विशेष समुदाय का है, हीरोइन दूसरे समुदाय की है, दोनों के बीच में प्रेम प्रसंग दिखाया गया, तो वो सामाजिक, उसके लिए ये कहा गया कि हम सामाजिक ताने बाने को तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। और ऐसी पिक्चरें, चाहे वो तीन लड़की के साथ हुआ हो, चाहे एक के साथ हुआ हो, चाहे बत्तीस हज़ार के साथ हुआ, वैसी पिक्चर अगर ले आई जाती है तो कहा जाता है कि ये सामाजिक ताने बाने को तोड़ने के लिए बनाई गई है। इस पर आपका क्या कमेंट है?
नहीं, इनको शर्म नहीं आती, <clears throat> चिल्ला रहे हैं। बत्तीस हजार के साथ नहीं हुआ, बत्तीस के साथ नहीं हुआ, मैं कहती हूँ एक के साथ भी क्यों हुआ, एक के साथ भी क्यों हुआ? तुम्हारी बहन बेटी के साथ हो, जैसे हमारी बेटी के साथ वहां पर हुआ, कैसे उसका बच्चा छीन लिया, क्या क्या उसके साथ दो दो ने कहा, मतलब कितना बड़ा षड्यंत्र दिखाया। ये बेटियों को देखना चाहिए। बिल्कुल मैं कहती हूँ कि दुर्गा बन जाओ, काली बन जाओ, पर बुर्के वाली मत बनो। बिल्कुल देखो कितना बड़ा षड्यंत्र उन्होंने किया उस बच्ची के लिए, और कैसे कैसे लाकर दवाई। इनमें तो ये सब इन भैया इनके सब लिखा हुआ है कि तुम्हें कुछ भी करना पड़े, तुम्हें कुछ भी करना पड़े, तुम लड़की को अपने जाल में फंसाओ, तुम लव जिहाद में लेकर आओ इसको। तो इन्होंने किया। और ये एक बात बताओ, पिछली फिल्मों में हम भी मूर्ख थे, हम कहते हैं हम मूर्ख थे क्योंकि हम लोगों ने तब विरोध नहीं किया। हमें लगता था हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई, हमने विरोध नहीं किया। हमेशा आपने देखा <clears throat> कि एक पंडित को बलात्कारी बताया जाता था मंदिर का, फिल्म में हमेशा पंडित जी बलात्कारी, कोई पादरी क्यों नहीं, कोई मौलाना क्यों नहीं, क्यों नहीं बताओ मुझे? कोई पंडित पंडित ही बलात्कारी, और लड़का मुसलमान का, हिंदू की लड़की, मुसलमान की लड़की और हिंदू का लड़का प्रेम प्रसंग में क्यों नहीं दिखाया, क्यों नहीं दिखाया? हमेशा से हमेशा सनातन को टारगेट किया गया। अब सनातनियों को समझ आ गई कि भाई हम भाईचारा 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 छाती पीटते रह गए। और ये आपकी बहन बेटियों को रेप करके अपनी बहन बेटियों को लव जिहाद में फंसाकर ये निकल गए, और आज भी कर रहे हैं। अब तो ये शुक्र मनाओ उत्तर प्रदेश में योगी महाराज जी हैं, यहाँ पर कोई करे ना तो बुलडोजर पेट्रोल से भरा रहता है, गेयर तैयार रहता है उसका, क्या भाई कहाँ जाना चल। तो इस वजह से हमारे उत्तर प्रदेश में तो शांति है भाई।
मैं ये कहना चाहती हूँ, बिल्कुल लव जिहाद पे बहुत बड़ा कानून बनना चाहिए। फांसी, सीधा फांसी, लव जिहाद की फांसी की मांग होनी चाहिए ताकि सनातन की बच्चियां सुरक्षित रह सके। बच्चे हैं कोमल मन के होते हैं, इनको कोई भी बच्चियों को, पर अब मैंने देखा है कि बच्चियों को समझ आ गई है, बच्चियां समझ रही हैं।
इन फिल्मों में समझा दिया।
<coughs> इन फिल्मों ने समझा दिया, द कश्मीर फाइल्स ने समझा दिया, Kerala Story ने समझा दिया। एकदम मतलब मन सुन हो गया था कि एक हंसती खेलती, एक कोमल सी चिड़चिड़ाती वो बच्ची है ना, मतलब एक बहुत सुंदर जैसे बटरफ्लाई होती है, ऐसे एक बच्चा अपने घर से कैसे हॉस्टल में आता है, किस खुशी में आता है, और उसके साथ एक बुरके वाली ने, देखो हिंदू की बच्चियों, सनातन की बच्चियों, समझ जाओ, एक बुरके वाली ने तुम्हारा ब्रेन वॉश कर दिया। सब पढ़ी लिखी ही लड़कियां क्यों इनके चक्कर में पड़ती हैं? आज तक जितने भी केस हुए मैं आपको बता दूं, सभी पढ़ी लिखी लड़कियों के साथ हुए हैं। ये प-, हम कहते हैं पढ़ लिख के बच्चा समझदार बनता है, मैं कहती हूँ पढ़ लिख के इनका ब्रेन वॉश हो जाता है। मतलब उस एक बुरके वाली ने, मरी सी मरी सी लड़की ने और इन तीन लड़कियों का ब्रेन वॉश, दो का तो हो गया तो एक नहीं हुई, उसके साथ भी रेप हुआ और बहुत जबरदस्त वाला हुआ। कितने कितने लोगों ने एक एक रात में किया कोई पता नहीं। ये क्या चीज़ें हैं? मतलब ये बच्चियों को समझना चाहिए कि सिर्फ और सिर्फ सनातन के जो ईष्ट हैं, जो भगवान है, वो शंकर भगवान है, वो राम भगवान है, वो माता रानी, इससे ऊपर कोई नहीं है। ये लोग उल्टा अपने भगवान को गलत कहलाने के लिए ये चीज़ें बोलते हैं। हम भी कहते हैं ना भगवान है भाई, भगवान सृष्टि चलाता है। तो मैं यही कहना चाहती हूँ सनातन की बच्चियों से हाथ जोड़कर कि बेटा आप लोग मूवी देखो, अगर आप लोग मूवी नहीं देख सकते या आपके पास पैसे नहीं है तो हमसे कांटेक्ट कीजिए।
एक अंतिम सवाल और बताइए, पिछले साल हमने देखा था कि सर तन से जुदा के नारे लगे और किस तरीके से देश में कई हत्याएं तो हमें पता चली, लेकिन कई हत्याओं तो छुप गई, दब गई, पता भी नहीं चला। अब की Kerala Story को लेकर जो लोग मदद कर रहे थे, जैसे एक साधु मगर करके व्यक्ति हैं महाराष्ट्र के पुणे के, उन्होंने जब कहा कि वो फ्री में दिखाने के लिए लेके जाएंगे अपनी टैक्स, अपनी स्कूटी में बिठा के, तो उनको धमकियां मिली। वैसी धमकियां हमने देखी कि राजस्थान में भी कुछ लोगों को मिली। तो ये एक फिल्म से इतनी बौखलाहट की सर तन से जुदा के नारे लग गए।
मैं वही तो कहना चाहती हूँ, अभी चार दिन पहले तो ये भाईचारा भाईचारा निभा रहे थे, ये बोल रहे थे कि हिंदू मुस्लिम भाई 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 भाई। तो मैं कह रही हूँ कि भैया तुम्हारे ऊपर तो ये मूवी नहीं है, जिन उग्रवादियों के ऊपर, जिन टेररिस्टों के ऊपर, उनके ऊपर बनी है, तो भैया तुम क्यों बुखला गए हो, तुम्हें क्यों डर लगने लग गया है?
तुम तो समर्थन करो कि भाई ऐसे बंदे देश में नहीं होने चाहिए, देश के गद्दारों के ऊपर बनी है। बिल्कुल आपने देखा कि मेरे को भी ऐसी कई धमकियां आती हैं, ऐसे कुछ लोग मुझे भी बोलते हैं, तो मैं भैया इनकी धमकियों से नहीं डरती, मैं गलत काम नहीं करती, मैं सच का साथ देती हूँ। मैं यही कहती हूँ कि बेटियों को समझना चाहिए, खास करके सनातन की बेटियों को। कोई अपना नहीं होता, इनमें से कोई अपना नहीं होता, सिर्फ अपना ही अपना होता है। अपना जब भी आपको मारेगा ना, एक छाया में फेंकेगा, उसके बाद आपसे प्यार करेगा, उठाएगा। और ये लोग आपको सिर्फ 35 टुकड़े, ब्रीफ केस, रेलवे ट्रैक, बच्चे पैदा करने के मशीन, बस ये चार चीज़ों से आपको यूज़ करेंगे और कुछ नहीं होगा इनके साथ।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए।